नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। डियर, बात करेंगे डीएलएड को लेकर के एक बड़ा फैसला लिया गया है। बात करेंगे कि आखिर डीएलएड के इस कोर्स में क्या सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा बीएड पात्रता विवाद को लेकर के, उससे किस प्रकार से लिंक है। पूरे वीडियो पर अंत तक जुड़े रहिएगा, कंप्लीट एनालिसिस के माध्यम से सारे डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे। डियर, आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं पूरी तरीके से लिखा हुआ है कि बीएड की तर्ज पर डीएलएड की काउंसलिंग होगी। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी तक जो डीएलएड के एडमिशन्स हैं वो पूरी तरीके से मेरिट बेस होते थे, लेकिन अब कहीं ना कहीं 2023 सत्र में प्रवेश की जो तैयारियां हैं डीएलएड की यानी कि बीटीसी की, वो शुरू हो गई हैं। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों को एक लाख प्रशिक्षण संस्थानों की जो सरकारी सीटें हैं डाइट की वो दस हज़ार छः सौ और निजी कॉलेजों की लगभग दो लाख छः हज़ार यानी कि आप कह सकते हैं कि दो लाख सोलह हज़ार छः सौ सीटों पर प्रवेश के लिए सरकार को प्रस्ताव भेज दिया है। तो आप देख सकते हैं जो नए सत्र के एडमिशन्स के लिए उसका प्रस्ताव भेजा गया है और इस साल डीएलएड प्रवेश की जो काउंसलिंग है वो बीएड के तर्ज पर कराई जाएगी। जिस तरह बीएड में प्रवेश के लिए हर चरण में काउंसलिंग का अवसर मिलता है, डीएलएड में रजिस्ट्रेशन शुल्क देने के बाद मौका दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं प्रयागराज से ये न्यूज़ प्रकाशित हुई है और इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि डीएलएड की जो एडमिशन्स होंगे इस बार वो कहीं ना कहीं एंट्रेंस के माध्यम से यानी कि काउंसलिंग के माध्यम से होंगे पूरी तरीके से। बात करेंगे डियर, देखिए आप जानते हैं कि इस समय वर्तमान में जो डीएलएड की स्थिति है वो काफ़ी दयनीय है और डीएलएड की जो सीटें हैं वो पूरी तरीके से रिक्त रह जाती हैं, सीटें नहीं भर पा रही हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि प्राथमिक स्तर पर जब से बीएड शामिल हुआ है तब से डीएलएड से कहीं ना कहीं छात्रों का मोह पूरी तरीके से भंग हुआ है, क्योंकि जो बीएड का कोर्स है डियर वो एक से लगा करके बारह तक की शिक्षक भर्ती के लिए पूरी तरीके से पात्र है। एनसीटी का अट्ठाईस जून का दो जो गजट था दो हज़ार अठारह का, उसके आधार पर छः माह के ब्रिज कोर्स के बाद बीएड को प्राथमिक में शामिल कर दिया गया था। इसके बाद जैसे ही डीएलएड की एडमिशन शुरू हुए तो पूरी तरीके से कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि सीटें इसकी रिक्त रह जाने लगी और कई राज्यों ने तो अपने यहाँ डीएलएड को बंद ही कर दिया है, क्योंकि एक ही आप कह सकते हैं शिक्षक भर्ती के लिए दो कोर्स संचालित करना कहीं ना कहीं थोड़ा गलत है। क्योंकि आपने देखा था अभी झारखंड राज्य रहा हो, हरियाणा राज्य रहा हो, दोनों राज्यों ने अपने यहाँ से डीएलएड को पूरी तरीके से बंद कर दिया है तीन चार साल के लिए। इसी तरीके से अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में आप देख रहे हैं कि पहले तो भर्तियां नहीं आ रही हैं और आ भी रही हैं तो उसमें बीएड के साथ ही पूरी तरीके से पात्र हैं। तो जब बीएड पूरी तरीके से एक से बारह तक के लिए पात्र है तो फिर कोई डीएलएड में एडमिशन्स क्यों लेगा। अगर आपका उद्देश्य सिर्फ प्राथमिक शिक्षक भर्ती में कहीं ना कहीं आप ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं तो तो आप डीएलएड में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन अगर आप उच्च शिक्षा तक सोच रहे हैं तो बीएड बेटर है। जैसा कि आप जानते हैं कि बीएड पात्रता विवाद का मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, विचाराधीन है, इसी की कड़ी उससे जुड़ी हुई है। अगर बीएड के अगेंस्ट में फैसला आ जाता है तो तो डीएलएड का भविष्य होगा, अन्यथा डीएलएड कोर्स पूरी तरीके से बंद होने के कगार पर खड़ा है। क्योंकि आप जानते हैं कि जो नई शिक्षा नीति है वो भी कहीं ना कहीं बीएड की ही वकालत करती है और कुछ राज्यों ने इसकी तर्ज पर काम भी शुरू कर दिया है और अपने यहाँ डीएलएड कोर्सों को पूरी तरीके से बैन कर दिया है, चाहे झारखंड हो, हरियाणा हो, पूरी तरीके से बैन है यहाँ पर डीएलएड या बीटीसी का कोर्स। लेकिन वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश में डीएलएड का जो कोर्स है वो संचालित है और पिछले पाँच साल से कोई भर्ती नहीं आ पा रही है। फिलहाल जूनियर के लिए डीएलएड अभी भी वैलिड हो चुका है, जो अभी जूनियर की एक वैकेंसी आई थी उसमें डीएलएड वैलिड है, अन्यथा डीएलएड सिर्फ एक से पाँच के लिए ही लिया जाता है। और आपने देखा था कि जो बल्क में यानी कि जो बड़ी वैकेंसी आती हैं वो कहीं ना कहीं प्राइमरी में ही आती हैं। अगर आपका उद्देश्य सिर्फ प्राथमिक टीचर बनना है, हो सकता है सपोज that कि बीएड पात्रता विवाद में बीएड के अगेंस्ट फैसला अगर आता है तो तो डीएलएड का भविष्य होगा, अन्यथा डीएलएड का जो कोर्स है वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा जैसे ही बीएड के फेवर में माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ जाता है। तो डीएलएड के लिए एक बड़ा बदलाव जो है वो देखने को मिल सकता है और इसकी जो एडमिशन्स हैं वो कहीं ना कहीं बीएड की तर्ज पर काउंसलिंग और एंट्रेंस एग्जाम के आधार पर पीएनपी तैयारी में जुटा हुआ है। देखने वाली बात यह होगी कि आखिरकार जो बीएड पात्रता विवाद का आर्डर किस फेवर में आता है, आर्डर ही डिपेंड करेगा कि डीएलएड में एडमिशन हो पाएंगे या बीएड में एडमिशन हो पाएंगे, यह माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ही तय हो पाएगा। लेकिन निश्चित तौर पर जहां तक उम्मीदें हैं वो यही हैं कि बीएड प्राथमिक में शामिल रहेगा। इतनी आसान तरीके से बीएड को प्राथमिक से हटा पाना माननीय सुप्रीम कोर्ट के लिए टेढ़ी खीर है, क्योंकि आप जानते हैं जो नई शिक्षा नीति है वो भी कहीं ना कहीं एकमात्र कोर्स बीएड की ही वकालत करता है। उम्मीद करता हूं डाउट क्लियर हुआ होगा। कोई सवाल रह गया है कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, लव you guys, Vande Mataram.